ਤੇਰੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਪਿਸਟਲ ਰੱਖ ਲਿਆ ਸਰਕਾਰ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਐ ਉੱਤੋਂ ਬੰਦੇ।
हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप स्क्रीन में वीडियो देख रहे हैं Jump करके हवा में उड़ने वाली। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो का ट्यूटोरियल मैं लेके आ गया हूँ। इस वीडियो का ट्यूटोरियल मीन्स editing करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो को आपको पूरा लास्ट तक देखना है और ध्यान से देखना है। अगर फ्रेंड्स आपका एक भी स्टेप इधर उधर हो गया तो आपकी ये वीडियो नहीं बन पाएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं शिवम स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel technical and fitness पे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमें काइन मास्टर ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। अगर फ्रेंड्स आपके पास काइन मास्टर ऐप नहीं है तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया है। तो फ्रेंड्स, आपको कोई और काइन मास्टर नहीं इंस्टॉल करना है, जो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है वहीं से करना। Because friends, ये वाले काइन मास्टर में काइन मास्टर का वाटरमार्क नहीं आता है। फ्रेंड्स, मैंने डिस्क्रिप्शन में दो फ़ोटोज़ जो इसमें ऐड करनी है, मैंने उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना इसे। तो फ्रेंड्स, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले अपना काइन मास्टर ओपन करेंगे। काइन मास्टर ओपन होने के बाद हमें ये प्लस वाला निशान दिख रहा है, हम इस पर क्लिक करेंगे। हम 9.16 वाला फ्रेम ले लेंगे। फिर तो फ्रेंड्स, हमारे सामने ये पेज खुल के आ जाएगा। हम अब मीडिया पे क्लिक करेंगे। मीडिया पे क्लिक करने के बाद जो हमने वीडियो बनाई है, हम वहाँ से इस वीडियो को उठा लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को बनाने के लिए हमें स्टार्टिंग में थोड़ा सा दौड़ के आना है और फिर Jump कर देना है, जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं। बस Jump कर देना है, हमें बस इतनी वीडियो चाहिए। हम यहाँ पे कैंची पे जाके स्प्लिट एड प्ले ऐड कर देंगे हमें, क्योंकि आगे की भी थोड़ी सी वीडियो चाहिए। हमें आगे की थोड़ी सी वीडियो ऐसी बनानी है, बस हमने Jump करनी है, बस ऐसे Jump करनी है फ्रेंड्स हमें। आप देख सकते हैं स्क्रीन में ऐसे हमने Jump करनी है। ऐसे Jump करके हम स्टॉप कर देंगे। तो यहाँ पे हमें बॉक्स दिख रहा है, हम इस पर क्लिक करेंगे, फिर कैप्चर एंड सेव पे क्लिक कर देंगे हम। तो हमारा ये स्क्रीनशॉट हो जाएगा। हमें बस इतना ही चाहिए, बस ये इसको हम डिलीट कर देंगे अब। बस हमें ये यही वीडियो चाहिए, बस इतनी। तो फ्रेंड्स, अब हमने जो स्क्रीनशॉट कैप्चर किया है उसको थोड़ा सा क्रॉप करना है, हमने इसका बैकग्राउंड क्रॉप करना है। बैकग्राउंड कट करने के लिए हम अपना पिक्सार्ट ओपन करेंगे।
पिक्सार्ट ओपन करने के बाद हमें ये प्लस का निशान दिख रहा है, हम इस पर क्लिक करेंगे प्लस के निशान पे, तो हम वो वाली फ़ोटो उठा लेंगे जो हमने स्क्रीनशॉट कैप्चर की थी। तो फ्रेंड्स ये वाली फ़ोटो है जो हमने की थी काइन मास्टर से, जिसका स्क्रीनशॉट लिया था। अब हम इसको कट आउट पे क्लिक करेंगे। कट आउट पे क्लिक करने के बाद हम इसको फ़ोटो को जूम करके साइड का कट करना है हमने। हम इसका ध्यान से कट कर लेंगे ऐसे ऐसे बॉर्डर पे क्लिक करके। ऐसा करने से हमारा साइड का बैकग्राउंड कट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं वीडियो को आगे बढ़ा देता हूँ, आप अच्छे से इसको क्रॉप कर लेना। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं हमारा कट हो गया है। अब हम एरो पे क्लिक कर देंगे, ये जो आगे को एरो है। तो फ्रेंड्स आप आँख पे क्लिक करके देख सकते हैं कि हमारा फ़ोटो कट गया है पूरा कि नहीं। अगर नहीं कटा हो तो आप इस पर पेंसिल पे क्लिक करके, इरेज पे क्लिक करके तो आप कट कर सकते हैं। और तो फ्रेंड्स हमारी फ़ोटो कट हो गई है, अब हम सेव पे क्लिक कर देंगे इसको। तो फ्रेंड्स हम इसको फ़ोटो को एचडी करने के लिए हम ड्रॉ पे क्लिक करेंगे ताकि हमारी फ़ोटो पूरी फुल एचडी हो सेव। तो फिर थ्री डॉट पे क्लिक कर देंगे, सेव इमेज पे क्लिक कर देंगे। फ़ोटो सेव होने के बाद फ्रेंड्स हम अपना काइन मास्टर दोबारा ओपन कर लेंगे। जैसे ही फ्रेंड्स हमारा वीडियो ख़त्म होता है तो हम मीडिया पे क्लिक करेंगे। मीडिया पे क्लिक करने के बाद हमें कोई भी बैकग्राउंड चूज़ कर लेना है, कोई भी आप रेड वाइट पिंक कोई भी ले सकते हैं बैकग्राउंड। फिर टिक पे क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स अब हमने वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखना है, जहाँ से हम Jump करते हैं ना, हमने वहाँ पे स्टॉप करना है वीडियो को। जैसे कि फ्रेंड्स मैं यहाँ से Jump कर रहा हूँ। अब हम मैंने अपने लेयर पे क्लिक करना है। अब हमने लेयर पे क्लिक करने के बाद हम मीडिया पे क्लिक करेंगे। मीडिया पे क्लिक करने के बाद आपको ये बादल की फ़ोटो लगानी है। मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना। इसको हमने पूरा फ़ोटो के बराबर लगाना है, पूरा वीडियो के बराबर, छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। पूरा वीडियो के बराबर लगाने के बाद हम इस फ़ोटो को थोड़ा सा छुपा देंगे, पूरा नुक्कड़, पूरा साइड में, पूरा साइड में फ़ोटो को छिपा देंगे।
ऐसे फ्रेंड्स हम पूरा छिपा देंगे। अब हमने वीडियो के लास्ट में जाना है। वीडियो के लास्ट में जाने के बाद हमें ये चाबी दिख रही है ना फ्रेंड्स, हम चाबी पे क्लिक करेंगे। चाबी पे क्लिक करने के बाद हम प्लस वाले निशान पे क्लिक कर देंगे। प्लस वाले निशान पे क्लिक करने के बाद ये हमने जो फ़ोटो छुपाई थी उसको हम थोड़ा सा स्क्रीन की तरफ ला देंगे। ऐसे फ्रेंड्स इसको स्क्रीन के ऊपर फिक्स कर देंगे, पूरा पूरा ओके कर देंगे। फिर हम टिक पे क्लिक कर देंगे। टिक पे क्लिक करने के बाद हमारा देखो फ्रेंड्स ऐसा वीडियो बन चुका है थोड़ा बहुत। तो फ्रेंड्स अब हमने इस वीडियो के पोजीशन पे आना है जहाँ पे हमने ये फ़ोटो लगाई थी। जैसे कि हम ये वाली पोजीशन पे आ गए हैं। अब हम लेयर पे क्लिक करेंगे अपनी लेयर, फिर मीडिया पे। तो फिर हम ये खंबे वाली फ़ोटो को लगा देंगे। इसका फ्रेंड्स मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। इसको भी हम पूरा साइड में कर देंगे, पूरा साइड में छुपा देंगे। थोड़ी और बड़ी कर लेते हैं पीएनजी को। तो फ्रेंड्स ऐसे बड़ी होके पूरी साइड में लगा देना इसको भी। तो फ्रेंड्स ये साइड में सेट करने के बाद हम वीडियो को थोड़ा आगे करेंगे। ये जो हमें ब्लैक बैकग्राउंड दिख रहा है हम पूरा इसका वीडियो के बराबर कर देंगे। इसको भी थोड़ा और खींच के बड़ा कर देंगे, पूरा पूरा वीडियो के बराबर कर देंगे ऐसे फ्रेंड्स। अब हमने ये वाली ये वाली लेयर पे क्लिक करना है। ये जो हमें रेड डॉट दिख रहा है ना नीचे, हमें हमने इस पे जाना है पूरी इसकी पोजीशन पे। इसकी पोजीशन में जाने के लिए हम ये चाबी पे क्लिक करेंगे। ये जो हमें एरो दिख रहा है ना आगे को, राइट साइड को, तो फिर हम इस पे क्लिक कर देंगे, पूरा उस पर पहुंच जाएंगे। अब फ्रेंड्स इस डॉट पे आने के बाद हम ये नीचे वाली लेयर पे क्लिक कर देंगे, ये जो येलो कलर की है इसी पे। तो फ्रेंड्स हमने चाबी पे क्लिक करना है। फिर ये हमें जो प्लस का निशान दिख रहा है हम इस पे क्लिक करेंगे। प्लस पे निशान पे क्लिक करने के बाद ये जो खंबा था ना इसको हम इस साइड इस कॉर्नर पे ले जाएंगे पूरा, जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं। अब इस कोने में ले गए। अब हम थोड़ी सी वीडियो को आगे करेंगे। थोड़ी सी वीडियो को आगे करने के बाद प्लस के निशान पे क्लिक करेंगे। हम इस खंबे को पूरा छिपा देंगे, पूरा साइड ही कर देंगे, जैसे कि फ्रेंड्स आप स्क्रीन में देख रहे हैं। अब हम टिक पे क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स आप स्क्रीन में देख सकते हैं हमारी वीडियो कुछ इस तरह बन गई है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूँ आप पूरी वीडियो को समझ गए होंगे थोड़ा बहुत। अब फ्रेंड्स हमने उस पार्ट पे स्टॉप करनी है वीडियो को जहाँ से हम Jump करते हैं और हमारी आधी बॉडी दिखती है।
तो फ्रेंड्स जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं आधी बॉडी गायब हो गई है, तो हमने यहाँ पे वीडियो को स्टॉप करना है। अब हम लेयर पे क्लिक करेंगे। लेयर पे क्लिक करने के बाद हमें वो वाली फ़ोटो उठानी है जो हमने पिक्सार्ट से अभी क्रॉप की थी, कट की थी साइड का बैकग्राउंड। तो फ्रेंड्स हमें इसे, हमें, हमने इस फ़ोटो को कुछ इस तरह लगाना है। थोड़ा सा रोटेट कर देंगे ऊपर से, थोड़ी सी फ़ोटो को बड़ी कर देते हैं। तो फ्रेंड्स ऐसे ही करना है हमने। टिक पे क्लिक कर देंगे। अब टिक पे क्लिक करने के बाद हम इस फ़ोटो को थोड़ा बड़ा कर देंगे, वीडियो के एंड तक कर देंगे। तो फ्रेंड्स इस इस फ़ोटो को ऐसे लगाने के बाद हमें ये थ्री डॉट दिख रही हैं, हम ये थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद हम इस पे सेंड बैकवर्ड पे क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये फ़ोटो देखो आप किस स्क्रीन में खंबे के पीछे चली गई है। खंबे के पीछे जाने के बाद अब हम थोड़ा सा वीडियो को आगे बढ़ाएंगे, जहाँ पे हमें ये दिख रहा है ना ऊपर वाला बॉक्स है जो वाइट कलर का, ऊपर वाले बॉक्स के बराबर हमने स्टॉप करने के बाद इसी फ़ोटो पे क्लिक करने के बाद हमें ये चाबी दिख रही है, हम इस पे क्लिक करेंगे। चाबी पे क्लिक करने के बाद प्लस के निशान दिख रहा है, हम इस पे क्लिक करेंगे। प्लस का निशान पे क्लिक करने के बाद हम ये फ़ोटो को थोड़ा ऊपर कर देंगे, थोड़ा और ऊपर, ऐसे फ्रेंड्स थोड़ी और ऊपर कर देंगे। थोड़ी और ऊपर करने के बाद टिक पे क्लिक कर देंगे। टिक पे क्लिक करने के बाद हमें थोड़ी और आगे जाना है, जहाँ पे हमारी वीडियो ख़त्म होती है ना उससे थोड़ी सी पहले, थोड़ी सी पहले इसी पे थ्री डॉट पे, थ्री डॉट पे नहीं सॉरी, इस पे चाबी पे क्लिक करने के बाद प्लस वाले पे फिर थोड़ा और ऊपर कर देंगे। और हमने फ़ोटो को थोड़ा छोटा कर देना है ताकि आपको लगे कि ये ऊपर उड़ रहे हैं। इसे फ़ोटो को छोटा कर दिया, फिर हम टिक पे क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स आप स्क्रीन में देख रहे हैं हमारी वीडियो बन चुकी है। मैं प्ले कर रहा हूँ, आप देख लो।
तो फ्रेंड्स आप स्क्रीन में देख रहे हो हमारी बिल्कुल बढ़िया झक्कास वीडियो बन गई है। अब हम इसे सेव पे क्लिक कर देंगे, सेव कर देंगे, शेयर पे क्लिक करके एक्सपोर्ट कर देंगे। फ्रेंड्स आपको ध्यान देखना है, हम इस पे F H D one zero eight zero P वाले पे क्लिक करना है और एक्सपोर्ट कर देंगे। तो ये हमारी वीडियो गैलरी में सेव हो जाएगी। आपकी ये वीडियो सेव हो गई होगी। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे इस वीडियो की एडिटिंग कैसे करनी है। इस वीडियो को बनाने का आसान तरीका है, आपको एक फ़ोन में वीडियो प्ले करनी है और दूसरे फ़ोन में editing करनी है। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। बेल आइकन दबाने से मेरी न्यू वीडियोस आपको मिल जाएंगे। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।